आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
किसी अवतल दर्पण द्वारा बिंब के प्रतिबिंब बनने का स्थान निर्धारित करने के लिए न्यूनतम कितनी किरणों की आवश्यकता होती है, यह हमसे पूछा गया है और बोला गया है कि एक अवतल दर्पण द्वारा आभासी प्रतिबिंब का एक किरण आरेख खींच कर दिखाइए। तो ध्यान से देखिएगा बेटा, इसका उत्तर सबसे पहले जो दिया गया है बेटा, है ना, पहले वाले का जो आंसर होगा वो हो जाएगा न्यूनतम कितनी किरणों की आवश्यकता होती है प्रतिबिंब बनाने के लिए, कम से कम, कम से कम दो किरणों की आवश्यकता होती है, दो किरणों की आवश्यकता होती है, क्योंकि जब वो दोनों की दोनों ही किरणें क्या होंगी बेटा, परावर्तन के बाद जिस बिंदु पर मिलेंगी या मिलती हुई प्रतीत होंगी वहीं पर हमारी प्रतिबिंब बन जाता है। ठीक है, दो किरणों की आवश्यकता होती है। ठीक है, ये हो गया हमारे पास में, तो ये पहला वाला, और जो दूसरा है वो यहां से स्टार्ट होता है। तो देखिए दूसरे वाले के लिए हम लोगों ने क्या कर दिया कि एक अवतल दर्पण बना लेते हैं। ये अवतल दर्पण ये हमने कुछ इस तरीके से बना लिया। एक चीज याद रखिएगा, अवतल दर्पण केवल एक ही केस में आभासी प्रतिबिंब बनाता है, जब वस्तु कहां पर रखी रहती है बेटा, ये रखी रहती है ध्रुव, है ना, यानी कि ये P और इसके F के बीच में, है ना, यानी कि फोकस के बीच में। ये C हो जाएगा जिसका ये भाग है गोले का। ठीक है, अब हमने वस्तु को रख दिया, चलिए वस्तु को रख देते हैं यहां पर। ये हमारे पास में आभासी प्रतिबिंब यहां से बनेगा। और वो किस तरीके से बनेगा, देखिए दो किरणों की आवश्यकता होती है, तो हमने एक किरण को तो निकाल दिया मुख्य अक्ष के समानांतर। ठीक है, ये मुख्य अक्ष के समानांतर ये कुछ इस तरीके से निकाल दी। ठीक है, ये ऐसे करके निकल गई कि नहीं निकल गई। अब यहां से ये वाली जो किरण है ये कहां से निकलती है बेटा, फोकस से निकल जाती है, ये कुछ इस तरीके से भैया निकाल दी हमने। अब जो दूसरी किरण है उसको हम कहां से निकालें, ये चीज की दिक्कत हो जाती है। तो दिक्कत वाली कोई बात नहीं है, हम लोग इसको निकाल देंगे पी से। ठीक है, ये पी पर आई, इसके लिए मुख्य अक्ष जो होगी बेटा वो एक अभिलंब का काम करेगी, तो ये हो गया आई, है ना, यही तो होता है। तो आर किधर की तरफ में चला जाएगा, आर चला जाएगा इधर की तरफ में। देखिए ध्यान से बेटा, ये हो गया हमारे पास में आर। अब ये दोनों किरणें क्या वास्तविक रूप से कभी मिलेंगी? नहीं, तो हम लोग इन्हें आभासी रूप से मिलाते हैं पीछे की तरफ। हमने इसको पीछे की तरफ में बढ़ाया, ठीक है, और इस वाली किरण को भी हमने पीछे की तरफ आभासी रूप से बढ़ाया, ये कुछ इस तरीके से यहां कहीं पर मिलती हुई प्रतीत होगी, यानी कि यहां पर हम लोग देखेंगे तो हमें हमारा ही प्रतिबिंब कहां पर नजर आएगा बेटा, इधर की तरफ में नजर आएगा, दर्पण के पीछे की तरफ में। यह है बेटा हमारे पास में वस्तु ओ और ये हो गया हमारा प्रतिबिंब आई। ठीक है, तो ये कैसा है बेटा, आभासी आभासी व वस्तु से बड़ा, वस्तु से बड़ा बड़ा प्रतिबिंब। ठीक है बेटा, ये इसका दूसरे का उत्तर हो जाएगा। धन्यवाद।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।